कहते हैं कि बीते हुए कल की और आने वाले कल की चिंता नहीं करनी चाहिए, क्योंकि भाग्य में होता वही है जो विधाता ने लिखा है। लेकिन इसी के साथ साथ हम अपने भाग्य को जानना चाहते हैं कि आज हमारे साथ क्या कुछ होने वाला है, तो जिसके जरिए हम ज्योतिषी और ज्योतिष आचार्य की मदद लेते हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका Prime tv के खास प्रोग्राम समय चक्र में और मैं हूं आपके साथ स्वप्निल यादव। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित रविशंकर ज्योतिष आचार्य। तो पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम समय चक्र में।
बहुत बहुत धन्यवाद।
जैसा कि समय अपनी चाल बदलता रहता है, कभी किसी के लिए वो समय अनुकूल होता है तो कभी किसी के लिए प्रतिकूल होता है। तो इसी के साथ हमें अपने समय पर ध्यान देना चाहिए, साथ ही साथ ग्रहों की चाल से भी बचना चाहिए, उसके उपाय करने चाहिए जिसके जरिए जिसके लिए हम ज्योतिष आचार्य से मिलते हैं और अपने भाग्य को जानते हैं। तो अब इसी कड़ी में हम आज पंडित जी से जानना चाहेंगे कि पंडित जी आज का पंचांग क्या कुछ कहता है।
ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः, ओम बुद्धाय नमः। विक्रम संवत 2080 मार्गशीर्ष मास, कृष्ण पक्ष द्वितीया, दिन बुधवार, मृगशिरा नक्षत्र, 29 नवंबर 2023, साध्य योग आज है। चंद्रमा मिथुन राशि में, सूर्योदय प्रातः छह बजकर छत्तीस मिनट और सूर्यास्त सायं पाँच बज के बारह मिनट। राहु काल का आज का समय जो है दोपहर बारह बजे से लेके डेढ़ बजे तक का है।
तो जैसा कि हमने जाना कि आज का पंचांग क्या कुछ कहता है, अब राशिफल क्या कुछ कहते हैं, आज किस राशि के लिए कितना अनुकूल होने वाला है दिन या किस राशि की ग्रहों चाल, ग्रह की चाल क्या कुछ कह रही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसी कड़ी में कि मेष, वृषभ और मिथुन राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं पंडित जी।
मेष राशि वालों के लिए संतान से पक्ष से आपको शुभ समाचार मिल सकता है आज के दिन। साथ ही आपको प्रेम संबंध आपके मधुर होंगे, ऐसा योग है आज। और आपको धर्म के प्रति आस्था बढ़ेगा और व्यापार से लाभ है। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए शत्रुओं से सावधान रहें, खर्च पर अपने नियंत्रण रखें, दृढ़ संकल्प के साथ अगर कोई कार्य आप शुरू करेंगे तो उसमें आपको सिद्धि मिलेगी। सकारात्मक सोच रखें तो विशेष लाभ होगा। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए व्यापार में विशेष लाभ होगा। कोई कार्य अगर रुका है पहले से तो वो फिर से शुरू हो सकता है। साथ ही आपको आपके सारे कार्य आज बनेंगे और स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखना होगा।
जैसा कि पंडित जी बार बार कहते हैं कि आपको सकारात्मक सोच रखनी चाहिए। इन तीन राशि यानी कि मेष, वृषभ और मिथुन के बारे में हमने जाना। अब इसी कड़ी में हम रुख करेंगे कर्क, सिंह और कन्या राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं पंडित जी।
कर्क राशि वालों के लिए मन बहुत प्रसन्न रहेगा, व्यापार से विशेष लाभ है आपको। और अगर आप नौकरी पेशा जातक हैं तो आपके मन में आज शांति बनाए रखें। उच्च अधिकारियों को थोड़ा दबाव आप पर रह सकता है तो उससे विचलित ना हो और शांति के साथ कार्य करेंगे तो आपका दिन सही रहेगा। अगली राशि सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। मन में शांति बनाई, बना के रखें, साथ ही अपने मन को शांत रखें और सहयोग में आपको, सहयोग से आपके व्यापार, अगर व्यापार पेशा जातक है तो किसी के सहयोग से आपका व्यापार से अधिक लाभ होने के आज योग हैं। साथ ही नौकरी से विशेष लाभ हो सकता है। कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए व्यापार उत्तम रहेगा, लाभ देगा आज आपको। साथ ही आपको, साथ ही कैरियर से भी विशेष लाभ के सहयोग बन रहे हैं, ऐसा योग है। अगर आप राजनीति से हैं तो विशेष आपको लाभ हो सकता है, अपने उच्च राजनेताओं से मुलाकात हो सकती है और जो आप उनसे अपना अभाव रखे हैं उसकी भी पूर्ति आपकी हो सकती है।
हमने जाना कि कर्क, सिंह और कन्या राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं, इनकी ग्रहों की चाल कैसी है और इन जातकों को क्या कुछ ख्याल रखना चाहिए। अब इसी कड़ी में हम रुख करेंगे तुला, वृश्चिक और धनु राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं पंडित जी।
देखिए, तुला राशि, व्यवसाय से लाभ होगा। आपका डूबा हुआ अगर कोई धन है तो वो आज मिल, मिल सकता है। प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, साथ ही आपको स्वजनों से सहयोग मिलेगा जिससे आपका मन बहुत ही शांत रहेगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए शिक्षा में रुचि बढ़ेगी, साथ ही आपको विश्वास पात्र से आपको धोखा आज संभव है, तो ऐसे लोगों से थोड़ा आप सावधान रहें। अगर कोई पार्टनरशिप में कार्य कर रहे हैं तो उस पर आज विशेष ध्यान रखें। साथ ही आपको आर्थिक दबाव बना रहेगा आज के दिन, लेकिन आय में भी आज कमी आएगी जिससे आपका मन शाम होते होते अशांत रहेगा। अगली राशि धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए आत्मबल बना रहेगा। आपका कोई व्यक्ति आपका सहयोग कर सकता है जिससे मन प्रसन्न होगा। नौकरी में आपको प्रतिष्ठा बढ़ेगी और व्यापार से विशेष लाभ है जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा।
रुख करते हैं मकर, कुंभ और मीन राशि के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं पंडित जी।
देखिए, मकर राशि वालों के लिए, मकर राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा आपके लिए। समस्याओं के समाधान भी होंगे और थोड़ा समस्या भी आएगी। साथ ही आप वाहन चलाते समय सावधान रहें। व्यवसाय में लाभ होगा लेकिन थकान आपको बनी रहेगी जिससे आपका मन थोड़ा परेशान रहेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए नौकरी में सम्मान बढ़ेगा, आय का दिन आपके लिए भाग दौड़ भरा रहेगा, साथ ही आपको व्यवसाय से लाभ होगा और मन शांत और प्रसन्न रहेगा आज के दिन, जिससे आपको परिवार में भी सुख शांति मिलेगी। आखिरी और अंतिम राशि मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए अर्थ प्राप्ति की खुशी होगी आज आपको, धन का विशेष लाभ आपको हो सकता है। साथ ही व्यवसाय से लाभ होगा, घर में आनंद रहेगा, नौकरी में आपको कार्यभार बढ़ सकता है, आपको बड़ी ज़िम्मेदारी मिल सकती है, तो नौकरी पेशा जातक इसके लिए आज तैयार रहें। साथ ही आप कोई भी व्यक्ति के लिए आज एक सुझाव है, कोई भी आपकी राशि है, लेकिन अगर आप किसी कार्य के लिए निकल रहे हैं तो आप गणेश जी को दुर्वा अर्पित करें, जिससे आपके हर कार्य सिद्ध होंगे।
तो आज हमने जाना कि 12 राशियों के सितारे आज क्या कुछ कहते हैं, इनके लिए क्या कुछ खास है और आज का दिन कितना विशेष होने वाला है इन राशियों के लिए, हमने ये कुछ भी जाना। लेकिन इससे बार बार पंडित जी ने एक ही बात को दोहराया है कि सोच अपनी सकारात्मक रखें, प्रयास करते रहें, क्योंकि जो भाग्य में लिखा है वो तो होना ही है, क्योंकि विधाता के आगे किसी की भी एक नहीं चलती। अब इसी कड़ी में पंडित जी हमारे पास मेल के माध्यम से लगातार सवाल आ रहे हैं। तो सवाल आया है नेहा सिंह का। आ, इनकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 26 जून उन्नीस सौ चौरासी है और आ, सुबह का समय है पाँच बजकर पंद्रह मिनट का। और इनका सवाल है कि इनकी शादी में काफ़ी ज़्यादा रुकावटें आ रही हैं और जो इनका करियर है वो भी काफ़ी उतार चढ़ाव भरा है। तो जो नेहा सिंह है उन्हें क्या कुछ करना चाहिए और क्या कुछ उपाय हैं इसके लिए?
देखिए, इनका जो जन्म हुआ है, जन्म तारीख आपने बताई है 26 जून उन्नीस सौ चौरासी, सुबह के पाँच बज के पंद्रह मिनट।
जी। जी।
आप इनका आषाढ़ मास में जन्म हुआ है, कृष्ण पक्ष द्वादशी सोमवार, कृतिका नक्षत्र में इनका जन्म हुआ। इनका इस हिसाब से जो कुंडली तैयार हुई है वो इनकी मिथुन लगन और वृषभ राशि की कुंडली है। इनके लग्न के स्वामी बुध महाराज अपने ही स्वराशि के बैठ विराजमान है। साथ ही इनके राशि स्वामी चंद्रमा शुक्र महाराज के राशि में राहु के साथ विराजमान है। तो इनको जीवन में इस समय शादी से संबंधित इनके सप्तम भाव, सप्तमेश शादी का देखते हैं, पति का स्थान होता है सप्तम भाव, तो सप्तमेश में गुरु अकेले, गुरु महाराज अकेले बैठ के स्थान हानि कर रहे हैं। ठीक है, देखिए गुरु महाराज शुभ ग्रह होते हैं, लेकिन जब भी अकेला बैठते हैं तो वो स्थान हानि करते हैं। अगर किसी ग्रह के साथ होते हैं तो वो सकारात्मक प्रभाव आपको देते हैं। तो इनका अपने स्वराशि का गुरु वक्री के बैठे हुए हैं सप्तम भाव में, इसलिए इनके शादी में विलंब हो रहा है। साथ ही शनि मंगल इनके पंचम भाव में है, <coughs> तुला राशि में, तो लोगों से विचार इनके कम मिलते होंगे। साथ ही ये हर तरीके को लग्नेश में शुक्र, बुध और सूर्य की युति है, तो ये सारी चीजें व्यापार से लेके देखती होंगी। साथ ही कोई भी कार्य में ये अपने बुद्धि का ज्यादा प्रयोग करती होंगी, जिससे इनका कुछ कार्य बिगड़ भी जाता होगा। तो इनका शादी का योग गुरु की महादशा और शनि की अंतर्दशा और राहु की प्रत्यंतरदशा चल रही है। अभी इनका शादी का योग 2024 में बढ़ रहा है, जिससे इनके विवाह हो सकते हैं। विवाह में विलंब होने का यही कारण है कि सप्तम भाव में गुरु, लेकिन गुरु अकेला स्थान हानि कर रहा है। इनका हो सकता है कि कोई आपकी मैरिज होकर टूट गई हो, रिश्ते होके टूट गए हो, तो अगर ऐसा नहीं हुआ है तो जो भी रिश्ता हो उसको होशियारी से और सोच समझ के करें, उसमें आगे बढ़ें। और गुरु का आप विशेष उपाय करें। गुरुवार के दिन आप केला ना खाएँ। गुरुवार के दिन केले के वृक्ष के जड़ पे आप तांबे के लोटे में आप चने की दाल, गुड़, किशमिश और पीला चंदन डाल के ओम बृहस्पति नमः का जाप करते हुए जल अर्पित करें सुबह स्नान करने के बाद। साथ ही आप गुरुवार के दिन चने की दाल और गुड़ किसी गाय को खिलाएँ तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आपके लग्नेश का स्वामी आपका बुध है, तो आप बुधवार के दिन गाय को हरा चारा भी खिला सकती हैं, इससे भी आपको विशेष लाभ होने के योग बन रहे
तो नेहा, जैसा कि पंडित जी ने बताया कि आपको काफ़ी सतर्क रहने की आवश्यकता है कि जो भी आप निर्णय लें अपने भविष्य को लेकर, अपने करियर को लेकर या अपनी शादी को लेकर, तो उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा जो सावधानी है बरतने की ज़रूरत है। और इसी के साथ पंडित जी ने ये भी बताया है कि आपको उपाय भी करने चाहिए, यानी कि मंगल गुरुवार को, बृहस्पतिवार को आपको केले पेड़ पे क्या कहते हैं जल चढ़ाना है और बृहस्पति जी का जाप करना है। अब इसी के साथ हम आगे बढ़ेंगे कि पंडित जी आज के दिन का विशेष क्या है।
हैं। यदि आज का विशेष मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनिए आप सभी। यदि आपके पत्रिका में, कुंडली में किसी को, किसी ज्योतिषाचार्य को दिखाए हैं या किसी भी पुरोहित को दिखाए हैं और आपका बुध, सूर्य, शुक्र, चंद्रमा का दोष है या वो ग्रह खराब हैं, तो छोटा सा उनका दोष और ग्रह खराब है तो उनका उपाय मैं छोटा सा बताता हूं। आप अपने आसपास गमले में, जमीन में, कहीं भी हरा पेड़ पौधा लगाएं। इससे आपके बुध, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा दोषों का निवारण होगा और आपको विशेष लाभ होगा। साथ ही अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो कोई पौधा लगाया है उनका देख रेख भी आप कर सकते हैं। उसमें पानी डालिए, उसको टाइम पर कटाई करिए, उसमें खाद डालिए, तो ये भी विशेष आपके लिए, ये चार ग्रह आपके लिए विशेष फायदा दे सकते हैं। तो आप अपने आसपास घर में गमले में भी लगा सकते हैं, जिससे आपके चार ग्रह जो मैंने बताया, बुध, सूर्य, शुक्र और चंद्रमा, अगर दोष का, उनका दोष आपके कुंडली में है, पत्रिका में है, या फिर उनका वो अशुभ घर में बैठे हैं तो वो आपको विशेष लाभ होंगे और आप तनाव से भी मुक्त रहेंगे। अगर आपके घर में कोई तनाव चल रहा है, अनबन चल रही है, तो उससे भी आप दूर रहें, उससे दूरी बनी रहेगी, साथ ही आपको शांति मिलेगी और आपके चार ग्रह आपके भी फेवर में काम करेंगे।
पंडित जी ने बताया कि कौन से ग्रह के लिए आपको क्या उपचार करना है, आपके लिए ये दिन कितना खास होने वाला है। अब इसी कड़ी में हम आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि आज का दिन किस राशि के लिए कितना अनुकूल होने वाला है। पंडित जी।
देखिए, आज का दिन जो है वो मेष राशि वालों के लिए, सिंह राशि वालों के लिए और वृश्चिक राशि वालों के लिए विशेष खास है। आप कोई भी आज कार्य करेंगे उसमें आपको सिद्धि मिलेगी और शेष राशि वालों के लिए थोड़ा सा उतार चढ़ाव है, आप थोड़ा ध्यान से रहें। लेकिन आज का विशेष संयोग, अगर आपके कुंडली में बुध कमजोर है तो आप साथ ही आप एक कार्य करें, बुधवार के दिन आप हरी धनिया ना खरीदें या खड़ी धनिया ना खरीदें। अगर हो सके घर में रखा है तो उसको किसी को दें, अगर नहीं दे सकते तो खरीदे नहीं, पैसे से ना खरीदें, दूसरे दिन खरीदें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आपको डेली ज़रूरत है तो एक दिन पहले खरीद लें, बुधवार के दिन ना खरीदें तो आपके बुध ग्रह और भी मजबूत होंगे और आपके कार्य सिद्ध होंगे।
जैसा कि हमने जाना कि आज का दिन किस राशि के लिए कितना अनुकूल होने वाला है, साथ ही साथ बारह राशियों के राशिफल जाने कि आज इनके सितारे क्या कुछ कहते हैं, आज के दिन का विशेष क्या है। और पंडित जी ने बताया कि आपको अपनी सकारात्मक सोच को बढ़ावा देना होगा, कर्मों पर ध्यान देना होगा। हम बार बार अपने एपिसोड में कहते हैं कि ज्योतिष और ज्योतिषी हमें बताते हैं कि हमारे भाग्य में क्या होने वाला है और किन चीज़ों से हमें बचाव करना है, लेकिन हमें कर्मों पर ध्यान देना चाहिए, विधाता की मर्जी के आगे किसी की नहीं चलती है। तो अब नए प्रोग्राम में हम मिलेंगे, लेकिन उससे पहले हम कहना चाहेंगे कि अगर आपका कोई सवाल है या फिर सुझाव है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं या एसएमएस के जरिए भी अपने सवाल और सुझाव भेज सकते हैं। तो अब हम आपसे लेना चाहेंगे इजाज़त और आप देखते रहें Prime tv.